2020 के पेंडेमिक के बाद एनिमे इंडस्ट्रीज में एक बहुत ही बड़ा बदलाव आया है। 2020 के हुए पेंडेमिक की वजह से बहुत सारे एनिमे का प्रोडक्शन बंद करवा दिया गया था और बस इतना ही नहीं, बहुत सारे एनिमे डिले भी हो गया था। और बस यही नहीं, सबसे ज्यादा लॉन्ग रनिंग एनिमे पोकेमॉन, उसको भी हायाटस में जाना पड़ा था। लेकिन मुझे सबसे ज्यादा बुरा लगा था डेटा लाइफ की सिचुएशन को देखकर। 2020 की शुरुआत में डिले होने के बाद फिर से 2021 के फॉल में भी वो डिले हो गया। लेकिन इतना जोखिम भरा सिचुएशन होने के बावजूद भी 2021 एनिमे के लिए बेस्ट सीजन था और सबसे बेस्ट था स्प्रिंग 2021। मतलब क्या बताऊं, स्प्रिंग 2021 का लगभग सारे के सारे एनिमे ही बेस्ट था। लेकिन जब आया समर तभी हो गया प्रॉब्लम। अगर सीक्वल्स को पीछे रखे तो फिर ज्यादा से ज्यादा तीन एनिमे था डिसेंट और बाकी के एनिमेस था एवरेज। तो इसीलिए आप टाइटल से ही देख सकते हैं आज हम बात करने वाले हैं ट्रैश एनिमेस के बारे में। तो हेलो गाइस, कैसे आप सब, स्वागत है मेरे चैनल पर, मैं हूं Senpai Network और आपको टाइटल से ही पता चल रहा है कि आज हम किस टॉपिक के बारे में बात करने जा रहे हैं। तो अगर आप सब मेरे डेली व्यूअर्स हो तो आपको पता ही होगा कि लास्ट सीजन से मैंने इस नए टॉपिक के ऊपर वीडियो बनाना शुरू किया है। सीजन की शुरुआत में एंटिसिपेटेड लिस्ट और सीजन के आखिर में ट्रैश लिस्ट। तो इसलिए इस वीडियो को सीरियसली लेने की कोई जरूरत है नहीं, और अगर लेना भी चाहते हैं तो भी ले सकते हैं, क्योंकि मैं ऑब्वियसली उन एनिमेस के बारे में बात करूंगा जो वर्थ वॉचिंग नहीं है। मुझे पता है आपका ओपिनियन मेरे से अलग हो सकता है, लेकिन सोचने की कोई जरूरत है नहीं, क्योंकि मोस्ट ऑफ द एनिमे जिनके बारे में मैं बात करने जा रहा हूँ वो सच में वर्थ वॉचिंग नहीं है। इसलिए जैसा कि मैंने कहा, सोचने की कोई जरूरत है नहीं, बस वीडियो के अंत तक देखिए, क्योंकि अब हम शुरू करने जा रहे हैं three shittiest anime of summer 2021। तो शुरुआत हम करते हैं एनिमे के सबसे पॉपुलर जानरा इसेकाई से। तो इस सीजन में काफी सारे इसेकाई एनिमेज आया था और उसके अंदर ही एक था seirei gensouki या फिर इंग्लिश में स्पिरिट क्रॉनिकल्स। तो थॉरली अगर आप पहले कुछ एपिसोड्स देखें तो आपको उतना ज्यादा अजीब नहीं लगेगा, लेकिन जितना आप आगे बढ़ते जाएंगे उतना ही स्पिरिट क्रॉनिकल्स अजीब होता जाएगा। तो स्टोरी की शुरुआत में हमें देखने को मिलता है कि हमारा मेन कैरेक्टर इसेकाई होके एक ऐसे जगह पर पहुंचता है जो कि बेसिकली है आपका वही टिपिकल इसेकाई शहर। उसके बाद एक कमाल का ट्विस्ट देखने को मिलता है जहां पर हमारा मेन कैरेक्टर एक प्रिंसेस को बचाता है, फिर भी रॉयल गार्ड्स उस पर बेरहमी से अत्याचार करते हैं। और अगर मांगा की बात करें तो इस सिनारियो को मांगा में और भी ज्यादा ड्रामेटिकली दिखाया गया था। लेकिन उसके बाद कहानी ने एक और अलग मोड़ लिया और हमें बताने की कोशिश की मेन कैरेक्टर के पास्ट और प्रेजेंट सेल्फ के बारे में। उसके बाद फॉलो हुआ वही टिपिकल एकेडमी लाइफ स्टोरी, मतलब कैसे एक एरिस्टोक्रेट लड़का एक जीरो बैकग्राउंड के बच्चे को परेशान करता है, लेकिन उसके बाद कैसे जीरो बैकग्राउंड का वही लड़का बाद में जाके बहुत ही ज्यादा ओपी हो जाता है। और उसके बाद हमारे मेन कैरेक्टर रियो को एक एक्सक्यूज मिल जाता है एडवेंचर में जाने का, और वो एक्सक्यूज कितना भी बुरा क्यों ना हो, रियो उसे नहीं छोड़ता।
उसके बाद रास्ते में एक लड़की के साथ रियो का मुलाकात होता है और बाद में हमें जानने को मिलता है कि रियो के साथ भी उस लड़की का एक्सीडेंट हुआ था और बाद में वो भी इसेकाई हो गई। मतलब कोइंसिडेंस का भी एक लिमिट होता है। लेकिन उसके बाद ये एनिमे फिर से एक और टर्न लेता है। रियो जाकर पहुंचता है एक बीस्टमैन विलेज में, जो पहले उसे एक मिसअंडरस्टैंडिंग की वजह से दोषी मानते हैं, लेकिन उसके बाद एक गॉड के जैसा मानने लगे हैं। उसके बाद एक टाइम स्किप होता है और बहुत कुछ होता है, लेकिन रियो के पास एक हारेम आ जाता है। तो इसके बाद से स्टोरी बहुत ही ज्यादा कॉम्प्लिकेटेड हो जाता है और आपने देखा ही तो है, ये एनिमे बहुत ही ज्यादा प्रेडिक्टेबल है। और सच कहे तो ओपनिंग सॉन्ग और पीवी में जो मुझे देखने को मिला था वो बस क्लिक बेट था। इस सीरीज का मेन फीमेल कैरेक्टर है मिहारू आयासे और नोवेल मांगा के हिसाब से इस कैरेक्टर के इंट्रोडक्शन इस सीजन में ही होने वाला था, लेकिन एनिमे ने उस आर्क को स्किप कर दिया। तो फिर ओपनिंग सॉन्ग और पीवी में इसका रहने का मतलब क्या है? और जैसा कि मैंने कहा, ये एनिमे कॉम्प्लिकेटेड के साथ साथ बहुत ही ज्यादा प्रेडिक्टेबल भी है। मतलब नोवेल में आगे जितना स्टोरी है वो एक मैसाकर है। तो अगर माई एनिमलिस्ट रेटिंग के हिसाब से अगर मुझे इसे रेटिंग करना हो तो मैं इसे एवरेज ही कहूंगा। तो अगर हम नेक्स्ट में लाइट हार्टेड जानरा की तरफ जाए तो रोम कॉम जानरा में सबसे ज्यादा ट्रैश एनिमे था इस सीजन का kanojo mo kanojo या फिर इंग्लिश में गर्लफ्रेंड गर्लफ्रेंड, जो कि है बेसिकली एक गिल्टी प्लेजर एनिमे। मतलब गिल्टी प्लेजर एनिमे बहुत है, जैसे कि हाई स्कूल डीएक्सडी मॉन्स्टर मुसुमे, लेकिन kanojo mo kanojo एक एक्सेप्शनल केस है और उसके बारे में ही मैं बात करने जा रहा हूँ। एनिमे की शुरुआत में हमें देखने को मिलता है कि हमारा मेन कैरेक्टर नाओया का प्रपोजल आखिरकार साकी एक्सेप्ट कर लेती है और दोनों आखिरकार बन जाते हैं एक कपल। लेकिन ठीक उसी दिन शाम को मीना से नागिसा नाम की एक लड़की नाओया को कन्फेस करती है और मजेदार बात यह है कि इस कन्फेशन के प्रिपरेशन के लिए मीना से एक साल तक लगभग स्कूल नहीं आ पाई थी। तो एज ए रिजल्ट नाओया उसको रिजेक्ट नहीं कर पाया, बल्कि उसने साकी को मनाया इस टू टाइमिंग रिलेशनशिप को सपोर्ट करने के लिए और साकी भी मान गई। और बिलीव मी ये सब कुछ हुआ एपिसोड वन के फर्स्ट हाफ में। तो सेकेंड हाफ में हमें बस जानने को ये मिला कि ये तीनों एक दूसरे के ऊपर कोई भी ल्यूड एक्शन नहीं करेंगे, क्योंकि ये रिलेशनशिप है एक immoral relationship to begin with. तो सच कहें तो आगे जाके कहानी में इससे ज्यादा कोई डेवलपमेंट देखने को अभी तक मिला नहीं। बस आगे जाके हारेम में दो और मेंबर ऐड हुए हैं, जो है रीका होशिजाकी और शिनो किर्यू। और सच कहें तो ये टिपिकल रोम कॉम से बहुत अलग है, क्योंकि यहाँ पर कोई भी डेवलपमेंट नहीं है। kanojo mo kanojo किसी भी एंगल से एक लाइकेबल रोम कॉम एनिमे नहीं है, बल्कि आप कह सकते हैं कि ये एनिमे रोम से ज्यादा कॉम यानी कि कॉमेडिक और फनी मूवमेंट्स के लिए अभी तक जिंदा है, या शायद नहीं भी, क्योंकि इस एनिमे में ज्यादातर फनी सीन्स को दिखाया गया है या तो लाउड एक्सप्रेशन के साथ या फिर कुछ क्रिंज मूवमेंट के साथ। और ये सब ज्यादातर मांगा के राइट टू लेफ्ट पैनल में ही देखने में मजा आता है, एनिमे में नहीं। इसलिए बाय नो मीन्स मैं kanojo mo kanojo को एक अच्छा एनिमे नहीं कह सकता।
तो सच कहे तो इस समर का शायद मेरा सबसे डिसअपॉइंटिंग एनिमे था the detective is already dead. मतलब क्या बताऊं, मैं इतना ज्यादा एक्साइटेड था कि लास्ट टाइम मैंने एंटिसिपेटेड लिस्ट में टॉप टेन में भी इसे रखा था, लेकिन वाह क्या देखने को मिला मुझे। तो एनिमे शुरू होने से पहले बहुत लोगों ने मुझसे कहा था कि इसका लाइट नोवेल या फिर जो सोर्स मटेरियल है वो बहुत ही ज्यादा कमाल का है। तो मैं सोर्स मटेरियल को क्वेश्चन नहीं करूंगा, लेकिन एनिमे देख के मुझे जो लगा उसके बाद मैं सोर्स मटेरियल के बारे में थोड़ा सा अनश्योर हूँ। तो सच कहे तो फर्स्ट इंप्रेशन भी तो एक चीज है, है ना। इसलिए जब मैंने फर्स्ट एपिसोड देखा तब मुझे लगा कि क्या मैंने इससे बेकार फर्स्ट एपिसोड कभी भी देखा है किसी एनिमे का। एनिमेशन या फिर प्रोडक्शन के बारे में मैं कोई भी सवाल नहीं पूछूंगा क्योंकि एनिमेशन था एकदम TOP NOTCH, लेकिन एक बेकार के स्टोरी बोर्ड के साथ हमें पहले देखने को मिला एक हाईजैक्ड प्लेन क्रैश और उसके बाद अचानक आके एक slice of life type of high school का सिनारियो। तो यहाँ पर स्कूल में भी एक ऐसा रूमर चल रहा है जिसके पीछे हाथ है एक नॉर्मल आदमी का जो एक इविल ऑर्गेनाइजेशन से कनेक्टेड है। मतलब स्टोरी भी इधर से उधर जा रहा था। और एपिसोड वन देख के मुझे बस यही लगा कि वो लोग बस सिएस्टा को एक बार एक कॉस्प्ले या फिर एक फैंसी ड्रेस में दिखाना चाहते थे जिससे फैंस अट्रैक्ट हो, यानी कि एक छोटा सा फैन सर्विस। और एपिसोड टू से एनिमेशन तो एकदम बेकार हो गया, सिर्फ एनिमेशन कमाल का था फैन सर्विस के दौरान। एपिसोड टू से शुरू करके स्टोरी का पेसिंग, प्रॉब्लम्स का सोल्यूशन तो बेकार हो ही गया, और साथ ही साथ एक चीज कंपलसरी था, वो था सिएस्टा का एक फ्लैशबैक। डायलॉग्स भी बहुत ही ज्यादा शोनेन टच डायलॉग था जो कि करना असल में मुमकिन है भी या नहीं कहना मुश्किल है। एक डायलॉग जैसे कि है solves everything before it happens, मतलब कोई भी इन्वेस्टिगेशन या फिर डिडक्शन के सिवाय केस अगर तुम सॉल्व कर सकती हो तो फिर डिटेक्टिव सिएस्टा को ये कैसे नहीं पता चला कि वो मरने वाली है। अब बोलो ये भी प्लॉट है। और अगर कोई भी प्रॉब्लम क्यों ना हो सबका सोल्यूशन होता है आउट ऑफ कॉन्टेक्स्ट। कभी कभी गंडम का एक रोबोट आ जाता है, कभी कभी एक राक्षस। ओवरऑल मैं यही कहना चाहूंगा कि bunny girl senpai type of harem को लेके अगर आप डेटा लाइफ के स्टोरी में घुसाने की कोशिश करो तो फिर रिजल्ट में आपको मिलेगा the detective is already dead. और क्रिएटर भी कमाल है, कभी मिस्ट्री, कभी हारेम, कभी रोमांस, कभी मेका, कभी हाई स्कूल ड्रामा या फिर सुपरनैचुरल, मतलब कुछ भी कांस्टेंट नहीं है। तो यही था हमारा गार्बेज लिस्ट का एक्सप्लेनेशन। इसके सिवाय भी कुछ गार्बेज है, लेकिन उनका लेवल इतना ज्यादा नीचे है कि उनके लिए आपको एक्सप्लेनेशन नहीं चाहिए। स्कारलेट नेक्सस है video game adaptation, mother of the goddess dormitory की बात अगर ना करें तो ही सही है, और है बैटल गेम इन फाइव सेकेंड जो है एक battle royale anime. Battle royale एक ओल्ड एज गार्बेज है, इसलिए इसलिए एक्सप्लेन करने लायक ये इतना इंटरेस्टिंग नहीं है। वीडियो गेम एडाप्टेशंस और एची एनिमे बहुत ही पुराने हैं, वो फैंस को अट्रैक्ट जरूर करते हैं लेकिन अच्छा नहीं होता।
अगर इस सीजन के ट्रैश एनिमे का कोई टीयर हो तो फिर उसके टॉप में रहेगा the detective is already dead. मतलब हाई एक्सपेक्टेशन और एंटिसिपेशन से हमें क्या मिला आपको पता ही है। kanojo mo kanojo से आपको थोड़ा सा गिल्टी प्लेजर मिल सकता है, इसलिए वो उतना ज्यादा ट्रैश नहीं है। और मुझे नहीं लगता seirei gensouki आप सबको उतना ज्यादा बेकार लगेगा। तो यही है हमारा शिट एनिमे Of Summer 2021। और एक और इम्पोर्टेंट बात, आपका ओपिनियन भी हमें नीचे बता दीजिए। ऐसे नए नए टॉपिक को लेकर मैं हमेशा ये वीडियो बनाता रहूंगा, एटलीस्ट कोशिश करूंगा, इसलिए हमारे साथ ऐसे ही बने रहिए। तो आज के वीडियो से इतना ही, मिलते हैं आगे एक और नए वीडियो के साथ।